Hello everyone and welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, हमने जो शिक्षा मनोविज्ञान की सीरीज शुरू कर रखी है उसके पार्ट नंबर फाइव की अपने इस वीडियो में बात करेंगे। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram Channel के ऊपर फॉलो कर लेना। वहाँ पर आप जब सुनील पचार सर लिखकर सर्च करेंगे तो आप, आपके सामने जो चैनल ओपन होगा उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन और पीडीएफ वहाँ पर आपको सबसे पहले प्रोवाइड हो जाता है। देखिए आज का सेशन अपन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपको दे रखा है, विकास कभी न खत्म होने वाली प्रक्रिया है, ये विचार संबंधित है। तो ये विचार किससे संबंधित है? निरंतरता के सिद्धांत से संबंधित है। ऑप्शन फोर्थ इसका करेक्ट आंसर होगा। निरंतरता का सिद्धांत यानी कि विकास जो है वो जीवन पर्यंत चलने वाली एक प्रक्रिया है। अभिवृद्धि और विकास के बारे में कई सिद्धांत प्रचलित हैं, जैसे विकास के सिद्धांतों में विकास की निरंतरता का सिद्धांत है, इसके अलावा विकास की दिशा का सिद्धांत है जिसको मस्तिष्क अधोन्मुखी सिद्धांत भी कहते हैं, इसके अलावा निकट से दूरी का सिद्धांत भी है, सह संबंध का सिद्धांत है वो भी विकास के सिद्धांत से ही संबंधित है, एकीकरण का सिद्धांत है, विकास के समान प्रतिमान का सिद्धांत है, विकास की गति की भिन्नता का सिद्धांत है, सामान्य से विशिष्टता का सिद्धांत है, यानी कि प्रारंभ में शिशु है वो सभी कार्यों के लिए सामान्य क्रियाएं करता है, लेकिन जैसे जैसे आयु उसकी बढ़ती जाती है तो आयु बढ़ने के साथ साथ में वो विशिष्ट अंगों से विशिष्ट क्रियाएं करना भी सीख जाता है। ये है सामान्य से विशिष्टता का सिद्धांत। वंशानुक्रम और वातावरण की अंतःक्रिया का सिद्धांत, ये भी किसका सिद्धांत है? विकास का ही सिद्धांत है। तो निरंतरता का सिद्धांत क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि विकास जो है वो निरंतर चलने वाली, लगातार चलने वाली एक प्रक्रिया होती है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पियाजे की पूर्व संक्रियात्मक अवस्था का एक हिस्सा नहीं है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी कि प्री ऑपरेशनल स्टेज का कौन सा हिस्सा नहीं है, ये आपको बताना है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा संरक्षण, ऑप्शन फोर्थ। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में तार्किक सोच हेतु बच्चे सक्षम नहीं होते हैं, संरक्षण क्षमता अभ्यास के द्वारा इसको डेवलप किया जाता है और स्थूल संक्रियात्मक अवस्था में ये योग्यता पाई जाती है। एक विद्यालय में राज्य स्तर के ऊपर एकल नृत्य प्रदर्शन करने के ऊपर लड़कियों को वरीयता दी जाती है, ये क्या दर्शाता है? एकल प्रदर्शन के लिए लड़कियों को वरीयता दी जाती है, ये आधुनिक विचार है या लिंग भेद है, व्यवहारिक दृष्टिकोण है या फिर अखंडता है? तो देखिए ऑब्वियस सी बात है, नृत्य प्रदर्शन करने के ऊपर लड़कियों को वरीयता दी जाती है। देखिए इसमें लिंग भेद क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि नर्तक की जो प्रतिभा होती है और जो प्रदर्शन होता है उसके आधार पर चयन करना चाहिए, लेकिन यहाँ पर लड़कियों को वरीयता दी जाती है, इसका मतलब लिंग भेद है। निम्न में से कौन सा सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण है? सूक्ष्म गतिक कौशल, देखिए दौड़ना, फुदकना, लिखना, चढ़ना। तो इसका करेक्ट आंसर होगा लिखना। देखिए लिखने में केवल आपका हाथ और आंखों का ही योगदान होता है, बहुत कम मात्रा में आपका योगदान होता है, लेकिन फुदकने में पूरा शरीर आपका एनर्जेटिक होता है, दौड़ने में भी, चढ़ने में भी होता है। तो इसमें लिखना क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। आमतौर के ऊपर ये जो सूक्ष्म कौशल होता है इसमें आंखों और हाथों का समन्वय ही देखा जाता है। लेखन जो है वो सूक्ष्म कौशल का ही एक उदाहरण है।
जॉन डीवी को निम्न में से किस मनोवैज्ञानिक से प्रेरणा मिली थी? चार्ल्स डार्विन से, एरिक या फिर एरिक्सन से, बी एफ स्किनर से या फिर विलियम जेम्स से। जॉन डेवी को कौन से मनोवैज्ञानिक से प्रेरणा मिली थी? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा विलियम जेम्स, ऑप्शन फोर्थ। पूर्व विद्यालय में पहली बार बच्चा आया रोता है, दो वर्ष के बाद में वही बच्चा जब प्राथमिक विद्यालय आता है तो रोककर अपना तनाव व्यक्त नहीं करता, इसके बदले में उसके कंधे और गर्दन की जो मांसपेशियां हैं वो तन जाती हैं। उसके इस व्यवहारिक परिवर्तन के क्या सिद्धांतिक आधार हो सकते हैं? पहली बार आता है तो रोता है, लेकिन दूस-, दो वर्ष के बाद में आता है तो वो रोककर अपना तनाव व्यक्त नहीं करता है, गर्दन और कंधे की मांसपेशियां तन जाती है। कौन से व्यवहारिक परिवर्तन के सिद्धांत के आधार ये हो सकते हैं? देखिए विकास, भेदभाव और एकीकरण की विशेषता है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। व्यक्तिगत मतभेदों को खत्म करने के लिए स्कूलों में क्या करना चाहिए? व्यक्तिगत मतभेदों को खत्म करने के लिए स्कूलों में क्या करना चाहिए? छात्रों के बीच में व्यक्तिगत खाई को कम करना चाहिए, छात्रों की योग्यता और प्रदर्शन को बाहर निकलना चाहिए, इस बात को समझना चाहिए कि छात्र अधिगम में क्यों समर्थ हैं या फिर असमर्थ हैं। व्यक्तिगत तौर के ऊपर छात्रों को महत्वपूर्ण महसूस करवाना चाहिए। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा इस बात को समझना चाहिए कि छात्र है वो अधिगम में क्यों समर्थ हैं या फिर असमर्थ हैं। प्रकृति पोषण पर बहस निम्न में से किससे संबंधित है? प्रकृति पोषण पर बहस आनुवांशिक और पर्यावरण से संबंधित है, व्यवहार और पर्यावरण से संबंधित है, पर्यावरण और जीव विज्ञान से संबंधित है या पर्यावरण और पालन पोषण से संबंधित है। तो देखिए ये आनुवांशिकी और पर्यावरण से संबंधित होती है प्रकृति पोषण के ऊपर बहस। परिपक्व छात्र, परिपक्व छात्र के बारे में आपको चार कथन दे रखे हैं, कौन सा सही है वो बताना है। परिपक्व छात्र ये मानते हैं कि उनकी पढ़ाई में भावनाओं की कोई जगह नहीं होती, या फिर परिपक्व छात्र आसानी से बुद्धि के साथ में अपने सभी संघर्ष का समाधान करते हैं, या फिर परिपक्व छात्र कभी-कभी अपनी पढ़ाई में भावनात्मक समर्थन की जरूरत महसूस करते हैं, या फिर परिपक्व छात्र कठिन परिस्थितियों में अध्ययन से परेशान नहीं होते। तो देखिए परिपक्व जो छात्र होते हैं वो कभी-कभी अपनी पढ़ाई में भावनात्मक समर्थन की ज़रूरत महसूस करते हैं। छात्रों को स्वच्छता के लिए प्रेरित करने हेतु उन्हें स्वच्छता समिति का सदस्य बनाना दर्शाता है। किस चीज़ को दर्शाता है? प्रेरणा का व्यवहारवादी उपागम को दर्शाता है, प्रेरणा का मानवतावादी उपागम, या फिर संज्ञानात्मक उपागम, या प्रेरणा का सामाजिक सांस्कृतिक संकल्पनाएं।
तो इसका करेक्ट आंसर होगा प्रेरणा का सामाजिक सांस्कृतिक संकल्पनाएं। निम्नलिखित में से कौन सा संरचनात्मकता से संबंधित है? कौन सा संरचनात्मकता से संबंधित है? संवेगिक चिंतन, अपसारी चिंतन, अहमवादी चिंतन या फिर अभिसारी चिंतन। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा अपसारी चिंतन। शिक्षा का कौन सा प्रकार कला और सामाजिक विज्ञान पर केंद्रित है? मानवादी शिक्षा, रचनावादी शिक्षा, मोंटेसरी शिक्षा या फिर प्रगतिशील शिक्षा। कौन सा प्रकार कला और सामाजिक विज्ञान के ऊपर केंद्रित है? तो देखिए मानवादी शिक्षा क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा शैशवावस्था से संबंधित नहीं है? शैशवावस्था से कौन सा संबंधित नहीं है? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा भावनात्मक और सामाजिक विकास गतिक विकास का हिस्सा नहीं है, ये शैशवावस्था से संबंधित नहीं होता। निम्नलिखित कथनों में से कौन सी अवस्था बचपन की विशेषताओं का प्रतिनिधित्व नहीं करती? कौन सी अवस्था बचपन की विशेषताओं का प्रतिनिधित्व नहीं करती? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। देखिए मैं इसका आपको करेक्ट आंसर बता देता हूं, अगर आपको टाइम और चाहिए तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा एक बच्चा संज्ञानात्मक अक्षताओं का विकास कार्य करने से शुरुआत करता है, ये अवस्था बचपन की विशेषताओं का प्रतिनिधित्व नहीं करती है। राम ने अपने हाथ का उपयोग करके भोजन करना सीखा है। जब उसे एक पकवान के साथ में चपाती दी जाती है, यानी कि रोटी दी जाती है, तो वह चपाती का एक टुकड़ा तोड़कर इसके साथ में पकवान का कुछ हिस्सा लगाकर उसे मुंह में रखकर खाना शुरू कर देता है। हम कह सकते हैं कि वह डैश योजना से अपना भोजन कर रहा है। वो कौन सी योजना से अपना भोजन कर रहा है? शुरुआती योजना से, समायोजित, आत्मसातीकरण या फिर विनियोजित योजना से साथ में। देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा आत्मसातीकरण, ऑप्शन थर्ड। उच्च प्राथमिक स्कूल की कक्षाओं के संदर्भ में सक्रिय भागीदारी से क्या मतलब होता है? उच्च प्राथमिक स्कूल की कक्षाओं के संदर्भ में सक्रिय भागीदारी से क्या मतलब है? तो देखिए इसका मतलब होता है पूछना, प्रश्न करना और बहस करना। निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यांकन करने का सबसे प्रभावी तरीका होगा? मूल्यांकन करने का सबसे प्रभावी तरीका कौन सा होगा? एक शैक्षणिक सत्र में एक शुरुआत में और अंत में दो बार मूल्यांकन करना चाहिए, या मूल्यांकन किसी बाहरी एजेंसी के द्वारा करवाना जाना चाहिए, शिक्षक के द्वारा नहीं करवाना चाहिए, या फिर मूल्यांकन सत्र के अंत में होना चाहिए, या मूल्यांकन शिक्षण अधिगम के एक भीतर बसी हुई प्रक्रिया होती है। मूल्यांकन का सबसे प्रभावी तरीका कौन सा होता है?
तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा मूल्यांकन शिक्षण अधिगम के एक भीतर बसी हुई प्रक्रिया होती है। निम्नलिखित में से कौन सा बल विकास का सिद्धांत नहीं है? कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? परिपक्वता और अनुभव की बातचीत के सभी विकास के परिणाम एक से होने चाहिए, सभी विकास और अधिगम एक समान दर से आगे बढ़ें, सभी विकास क्रम को बनाते हैं या विकास के सभी क्षेत्र महत्वपूर्ण हैं। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा सभी विकास और अधिगम एक समान दर से आगे बढ़े, ये विकास का सिद्धांत नहीं है। माता-पिता को छोटे बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में एक डैश भूमिका निभानी चाहिए। किसकी भूमिका निभानी चाहिए? सहानुभूतिपूर्ण, तटस्थपूर्ण, नकारात्मकपूर्ण या फिर सक्रियतापूर्ण। माता-पिता को छोटे बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में डैश भूमिका निभानी चाहिए। तो देखिए सक्रियतापूर्ण भूमिका इसमें निभानी चाहिए। ऑप्शन फोर्थ इसका करेक्ट आंसर होगा। संज्ञानात्मक विकास निम्न में से किसके द्वारा संभव है? संज्ञानात्मक विकास किसके द्वारा संभव होता है? तो देखिए एक समृद्ध और विविध वातावरण प्रदान करके कॉग्निटिव डेवलपमेंट संभव होता है। किसने अपने जीवन काल के दौरान व्यक्तियों के नैतिक विकास के चरणों को स्पष्ट किया है? जीन पियाजे ने किया है, कोलबर्ग के द्वारा, वाइगोत्स्की के द्वारा या फिर वेबर के द्वारा। किसने अपने जीवन काल के दौरान व्यक्तियों के नैतिक विकास के चरणों को स्पष्ट किया है? तो देखिए कोलबर्ग के द्वारा किया गया है, इसमें ऑप्शन सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा। और वो जो चरण है वो आप यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। निम्न में से कौन सा, देखिए यहाँ पर वायु वर्ग नहीं होगा, ये आयु वर्ग होगा। निम्न में से कौन सा आयु वर्ग है जो कि बचपन श्रेणी के बाद आता है? बचपन श्रेणी के बाद कौन सा आता है? कौन सा आयु वर्ग? 18 से 24 साल का, जन्म से 6 साल का, 6 से 11 साल का या 11 से 18 साल का। बचपन श्रेणी के बाद में कौन सा आता है? देखिए 6 से लेकर 11 साल का यह आयुकाल आता है, 6 से 11। आर्जव का कहना है कि भाषा विकास व्यक्ति की नैसर्गिक प्रवृत्ति से प्रभावित होता है, जबकि सोनाली महसूस करती है कि यह परिवेश से प्रभावित होता है। आर्जव और सोनाली के बीच ये चर्चा किसके बारे में है? स्थिर और अस्थिर तर्क के बारे में है, सतत और असतत अधिगम के बारे में है, या फिर प्रकृति और पोषण पर वाद विवाद, या गंभीर और संवेदनशील भावना पर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा प्रकृति और पोषण पर वाद विवाद पर यह चर्चा है। ऑप्शन थर्ड इसका करेक्ट आंसर होगा। डैश वर्तमान स्कीमा में कुछ ग्रहण करने का कार्य करता है, आत्मसातीकरण, समायोजन, स्कीम या फिर अवस्था।
डैश वर्तमान स्कीमा में कुछ ग्रहण करने का कार्य करता है। तो देखिए आत्मसातीकरण क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। व्यक्तिगत भिन्नता को दूर करने के लिए एक विद्यालय किस प्रकार सहायक है? बाल केंद्रित पाठ्यक्रम का पालन करके और छात्रों को अधिगम के कई अवसर प्रदान करके, या छात्रों में व्यक्तिगत मतभेदों को दूर करने के लिए एक संभव उपाय करके, या धीमी गति से सीखने वाले जो छात्र हैं उनको विशेष विद्यालयों में भेजकर, या सभी छात्रों के लिए एक ही स्तर के पाठ्यक्रम का पालन करके। व्यक्तिगत भिन्नताओं को दूर करने के लिए एक विद्यालय किस प्रकार से सहायक होता है? देखिए बाल केंद्रित पाठ्यक्रम का पालन करके और छात्रों को अधिगम के कई अवसर प्रदान करके जो विद्यालय है वो व्यक्तिगत भिन्नताओं के द्वारा उसे दूर किया जा सकता है। मानव विकास है, मानव विकास क्या है? मात्रात्मक है, गुणात्मक है, या दोनों है, या फिर एक निश्चित सीमा तक मापा नहीं जा सकता मानव विकास को। देखिए मानव का जो विकास है वो मात्रात्मक भी है, गुणात्मक भी है, इसलिए ऑप्शन फोर्थ एक और दो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अधिकतर दाएं हाथ से काम करने वाले लोगों के मस्तिष्क का बायां गोलार्ध डैश को नियंत्रित करता है। किसको नियंत्रित करता है? दैशिक चाक्षुष सूचना को, या फिर भाषा प्रकरण को, भावनाओं को, बाएं हाथ की गति को, किसको नियंत्रित करने का कार्य करता है? देखिए भाषा प्रक्रमण को नियंत्रित करने का कार्य करता है। ऑप्शन सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा। कक्षा में लिंग रूढ़िबद्धता से बचने के लिए एक शिक्षक को चाहिए कि वे लड़के और लड़कियों दोनों को गैर पारंपरिक भूमिकाओं में रखने की कोशिश करे, या अच्छी लड़की या अच्छा लड़का कहकर अच्छे काम की सराहना करे उनके, कुश्ती में भाग लेने से लड़कियों को निरुत्साहित करे, या लड़कों को जोखिम लेने और साहसिक बनने के लिए प्रोत्साहित करे। कक्षा में लिंग रूढ़िबद्धता से बचने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो देखिए लड़के और लड़कियों दोनों को गैर पारंपरिक भूमिकाओं में रखने की कोशिश करनी चाहिए। किशोरों को अनुभव हो सकता है, किशोरों को किस चीज़ का अनुभव हो सकता है? जीवन के बारे में संतुष्ट भाव का, चिंता और स्वयं से सरोकार का, बचपन में किए गए अपराधों के प्रति डर की भावना का, या सिद्धि के भाव का। किशोरों को अनुभव हो सकता है, देखिए सिद्धि के भाव का अनुभव हो सकता है। ऑप्शन फोर्थ इसका करेक्ट आंसर होगा। किशोरावस्था में व्यक्तिगत पहचान की भावना के साथ साथ में आत्मसम्मान की भावना भी विकसित होती है। बच्चों के बौद्धिक विकास के चार अलग चरणों को निम्न में से किसके द्वारा पहचाना गया है? स्किनर के द्वारा, पियाजे के द्वारा, कोलबर्ग के द्वारा, या फिर एरिक्सन के द्वारा। बच्चों के बौद्धिक विकास के चार अलग चरणों को निम्न में से किसके द्वारा पहचाना गया है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा जीन पियाजे के द्वारा। ऑप्शन सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया ही सीखने को मिला होगा। And as always thanks for listening, God bless you all.